Hello everyone, my name is Trivesh and you watching my YouTube channel. आज के इस वीडियो में भी आप लोगों को बहुत ही यूजफुल स्ट्रक्चर सेंटेंसेस मिलने वाले हैं। और आगे बढ़ने से पहले एक्चुअली मेरे पास ना दो तीन बार कमेंट आ चुका है एक कि सर हम प्रैक्टिस कैसे करें, कोई प्रैक्टिस के लिए है ही नहीं साथ में। और इस चीज़ का आंसर मैं कई बार दे चुका हूँ, मैं फिर देता हूँ इस चीज़ का आंसर जो मेरे अकॉर्डिंग जो तरीका मुझे सही लगता है। और मेरे साथ भी कोई नहीं था जब मैंने इंग्लिश सीखनी शुरू की थी या फिर जब मैंने कोशिश की थी इंग्लिश बोलने की, सीरियसली बता रहा हूँ मेरे साथ भी कोई नहीं था। दो भाई हैं और घर में वो माहौल भी नहीं है, ऐसा कोई दोस्त भी नहीं है, और हिंदी मीडियम से ही मैं पढ़ा हुआ हूँ, इंग्लिश मीडियम से नहीं हूँ। सो सीधी सी चीज़, सबसे पहले यार मैंने सेंटेंसेस सीखे लिखने, ठीक है। कोई भी चीज़ हम जब बोलते हैं तो एक दिमाग में लिखते हैं फिर हम बोलते हैं, ठीक है। खासकर कोई जब नई चीज़ सीखते हैं, होता क्या है कि वो चीज़ इतनी बार हम प्रैक्टिस कर चुके होते हैं फिर हमारी वो चीज़ सबकॉन्शियस माइंड में चले जाती है और बिना लिखे हम बोल पाते हैं। तो सबसे पहली चीज़, आप पहले इंग्लिश को लिखना सीख लो, सेंटेंसेस बनाना सीख लो। जब आपको वो बनाने आ जाए, ठीक है, एक पॉइंट आ गया आपको बनाने आ गए, फिर एक सेंटेंस पकड़ो कोई भी, जैसे आज मैंने प्रेजेंट इंडेफिनिट पकड़ लिया, ठीक है, उस सेंटेंस को ही मैंने आज पकड़ा और मैं जितने भी मेरी बातें आ रही हैं, ठीक है, मैं दोनों यूज़ करूँगा, हिंदी भी और इंग्लिश भी, ठीक है। जहाँ पर मुझे नहीं समझ में आ रहा है ये सेंटेंस कैसे बनेगा, वहाँ पर मैंने हिंदी बोल दी, जहाँ मुझे समझ में आ रहा है वहाँ मैंने इंग्लिश बोली। इस तरह से मैंने एक दो महीने के अंदर अंदर सारे सेंटेंसेस कवर किए, पैसिव वॉइस, एक्टिव वॉइस, वो मैंने कवर किए, ठीक है। जब आपकी ये चीज़ हो जाए, जब आप इससे प्रैक्टिस कर चुके हो, फिर आप थोड़े सी उनकी जो क्वांटिटी है वो थोड़ी सी बढ़ा दीजिए कि अगर आपने मान लीजिए दस लाइन बोलनी है तो उन दस में से पाँच हिंदी में हो, पाँच इंग्लिश में हो, इस तरह से बोलिए। धीरे धीरे जो इंग्लिश की लाइन्स हैं वो बढ़ाना शुरू कीजिए, क्योंकि इससे क्या होगा, एक तो आपके ऊपर प्रेशर नहीं होगा कि मुझे पूरा इंग्लिश में बोलना है, नहीं बोलना, आप हिंदी में बोलो। जहाँ पर आपको कंफर्टेबल लगे कि हाँ मैं ये जो चीज़ है ये इंग्लिश में आराम से बोल सकता हूँ, आप उस चीज़ को बोलो। फिर धीरे धीरे आपको समझ में आएगा कि मैं कहाँ कंफर्टेबल फील नहीं करता हूँ इंग्लिश बोलते हुए। अब फिर उन चीज़ों के ऊपर काम करना शुरू करो, उनको धीरे धीरे बोलना शुरू करो। कस्टमर केयर है, उनके ऊपर कस्टमर केयर को कॉल करो, उनसे इंग्लिश में बात करो, ठीक है। कोई मैसेज करते हो आप उनसे मैसेज करो। मेरे पास व्हाट्सएप ग्रुप है, आप वहाँ पर मैंने कितनी बार बोला हुआ है, बच्चों को मैंने ज्वाइन किया हुआ है, दो सौ, दो सौ, डेढ़ सौ, डेढ़ सौ बच्चे ज्वाइन किए हुए हैं, लेकिन मैं देखता हूँ इतनी कुछ कन्वर्सेशन होती ही नहीं है उनकी। सो ये चीज़ आपकी ही गलती है कहीं ना कहीं, ठीक है, क्योंकि मुझे तो सिर्फ एक प्लेटफॉर्म देना था, मैंने वो प्लेटफॉर्म दिया बच्चों को कि चलो ठीक है, बच्चों के पास नहीं है। मोस्टली जो भी जो भी एप्लीकेशंस है, प्लेटफॉर्म्स है, वो चार्जेबल होते हैं, वो कुछ ना कुछ चार्ज लेते हैं किसी ना किसी पॉइंट पर जाके। लेकिन मैंने वो व्हाट्सएप ग्रुप बनाया, अपने पर्सनल नंबर पर बनाया है और उस पर ही मैं प्लेटफॉर्म दे रहा हूँ, लेकिन वहाँ पर भी मैं देखता हूँ इतना कुछ नहीं है, ठीक है। सो ऐसा कोई नहीं है कि मेरे पास प्रैक्टिस करने के लिए कोई नहीं है, है बहुत से लोग हैं आपके पास प्रैक्टिस करने के लिए, बस एक दो दिन का ही जोश रहता है, फिर उसके बाद उनका ही जोश ठंडा पड़ जाता है। तो अगर सीखना चाहते हो तो मैं यही चीज़ करता था, मूवी का कोई डायलॉग हुआ उसको मैं ट्रांसलेट करता था कि इसको मैं कैसे ट्रांसलेट करूँगा, फिर उन चीज़ों को मैं बोलने की कोशिश करता था, ठीक है। तो इस तरह से ही धीरे धीरे आपको प्रैक्टिस करनी होगी और वहीं से ही आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिलेगा। तो चलिए आज के पहले सेंटेंस से हम वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पर पहला सेंटेंस है, मैं हमेशा से समाज के लिए कुछ करना चाहती थी, ठीक है। अब ये वो वाला सेंटेंस नहीं है कि कुछ हुआ करता था, कुछ किया करती थी।
ठीक है, तो ये है पास्ट इंडेफिनिट सेंटेंस। ठीक है, ये उ, उस वाले सेंटेंस में मत जाना। ठीक, मैं कुछ करना चाहती थी तो ये पास्ट इंडेफिनिट है कि पास्ट में कोई एक घटना हुई थी उस तरीके से। ठीक है, हमेशा से करना चाहती थी, ये भी उसी सेंस के अंदर जाएगा। सो, फिलहाल हमेशा को छोड़ दो, मैं समाज के लिए कुछ करना चाहती थी, पास्ट इंडेफिनिट है, ना ही नेगेटिव है और ना ही क्वेश्चन वाला है। So doer main word action, doer कौन है? मैं, I. Main word did, action है चाहना, ठीक है, करना नहीं चाहना। सो वांट टू, did छुपा वांट टू में और वांटेड टू बन गया। I wanted to do, मैं करना चाहती थी कुछ समाज के लिए, समथिंग फॉर द सोसाइटी. ठीक है, अब जो टर्म बची हमेशा से, इसके लिए जो मैं ऑलवेज लगाऊंगा वो कहाँ लगेगा? एक्शन से पहले लगेगा। ये चीज़ मैंने बताई हुई है, act, always, just, sometime, never, ये जो चीज़ें होती हैं ये एक्शन से पहले लगती है। एक्शन क्या है? वांटेड टू, इससे पहले लग जाएगा always. I always wanted to do something for the society, मैं हमेशा से समाज के लिए कुछ करना चाहती थी, इसीलिए मैंने लव सोनिया से शुरुआत की। अब मुझे खुद नहीं पता है लव सोनिया कौन सी मूवी आई थी, समाज को क्या था उसमें, ठीक है, लेकिन जो सेंटेंसेस थे मैंने वही पकड़ा, इसीलिए मैंने सोनिया से शुरुआत की थी। अब जो ऐसी टर्म आ जाए ना कि भाई इसीलिए मैंने ये चीज़ की थी, इसीलिए ऐसा हुआ था, सो इस जगह के लिए हम यूज़ करते हैं that's why, that is why. ठीक है, सो इसीलिए that is why मैंने लव सोनिया से शुरुआत की। अब यहाँ पर जो एक्शन है वो है शुरुआत करना, सेंटेंस कौन सा है? पास्ट इंडेफिनिट ही है। ठीक है, मैंने शुरुआत की, पास्ट इंडेफिनिट सेंटेंस है। So doer main word action, doer कौन है? मैंने, I, main word did, action start, did छुपा स्टार्ट में और स्टार्टेड बन गया, I started, मैंने शुरुआत की लव सोनिया से, विद लव सोनिया, फ्रॉम नहीं आएगा, विद, उस मूवी के साथ, इस तरीके से। सो, इसीलिए मैंने लव सोनिया से शुरुआत की, that's why I started with love Sonia. अगर आप उन सभी फिल्मों को देखें जो मैंने पहले की हैं, अभी सेंटेंस काफ़ी लंबा था इसलिए मुझे तोड़ना पड़ा ये सेंटेंस। अगर आप उन सभी फिल्मों को देखें जो मैंने पहले की है, ठीक है, अब ये जो सेंटेंस होता है ना, अगर ऐसा करें, अगर ऐसा करोगे, तो ये अगर मैं चाहे करें, करोगे, ये जो चीज़ें आ जाएँ तो ये प्रेजेंट इंडेफिनिट में ही सेंटेंसेस बनते हैं। ठीक है, कि अगर आप ऐसा करते हैं उस वाले सेंस में जाएगा। ठीक है, सो अगर आप उन सभी फिल्मों को देखें या फिर अगर आप उन सभी फिल्मों को देखते हैं, ठीक है, सो कौन सा सेंटेंस बनाया? Present indefinite. So doer main word action, अगर के लिए इफ लगाया, साइड में रख दिया, doer main word action, doer कौन है? आप, you. Main word क्या लगेगा? प्रेजेंट इंडेफिनिट है तो डू लगेगा। एक्शन क्या है? सी। यहाँ पर <clears throat> यहाँ पर एक छोटी सी गलती है, सी की जगह वॉच आना चाहिए था, लेकिन जो जिस तरीके से उन्होंने सेंटेंस बोला है मैंने उसी तरीके से लिखा है, लेकिन कायदे में यहाँ पर वॉच आना चाहिए था। ठीक है, you do सी, अब डू छुपा सी में कोई चेंज नहीं आया। If you see, अगर आप देखें ऑल द फिल्म्स, सारी फिल्म्स जो मैंने पहले की हैं। अब इस जो के लिए मैंने बताया हुआ क्या क्या लगा सकते हैं, विच लगा सकते हैं, दैट लगा सकते हैं, चाहो तो कुछ मत लगाओ, ठीक है। यहाँ पर यूज़ कर दिया दैट का। If you see all the films, अगर आप सभी फिल्मों को देखें जो दैट, तो यहाँ पर उनके लिए कुछ लगाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, उनके लिए कुछ लगाने की ज़रूरत नहीं है। ये यहाँ पर जो दैट है वही सेंस लेकर चल देगा जो फिल्म में। सो that मैंने पहले की है, अब एंड में आ है, ई है, या है, ये है, चुका है, चुकी है, ये प्रेजेंट परफेक्ट वाले सेंटेंस होते हैं कि जो मैं पहले कर चुकी हूँ, ठीक है, जो मैंने पहले की है, ठीक। सो डूअर मेन वर्ड एक्शन का ही फॉर्मेशन रहेगा। डूअर कौन है? मैंने, आई। मेन वर्ड क्या लगेगा? हैव, ठीक है। और एक्शन क्या है? करना, ठीक है। तो करने के लिए आएगा डू, और डू की क्या आएगी? थर्ड फॉर्म आएगी। थर्ड फॉर्म क्या होती है डू की? डन, ठीक है। I have done in the past, in the past का मतलब पहले, ठीक है। तो यहाँ पर पूरा सेंटेंस क्या बना? अगर आप उन सभी फिल्मों को देखें जो मैंने पहले की है, if you see या फिर if you watch all the films that I have done in the past, या फिर which I have done in the past, या फिर कुछ मत लगाओ, if you see all the films I have done in the past, तो यहाँ पर उन और जो के लिए कुछ भी नहीं लगाया तब भी सेंटेंस का सेंस बिल्कुल सही रहेगा, बिल्कुल ठीक रहेगा, ठीक है। इससे कुछ सीखने को मिलता है। अब ये क्या है? इससे कुछ सीखने को मिलता है। अब चाहो तो यहाँ पर आप गेट का यूज़ कर सकते हो और सेंटेंस को थोड़ा घुमा सकते हो, ठीक है, कि आपको कुछ सीखने को मिलता है इस तरीके से कि आप कुछ सीखते हो, ठीक है। So you get to learn something, एक तो, एक तो ये हो गया। You do get, do और मेन वर्ड एक्शन, कि आपको कुछ सीखने को मिलता है, मिलना यहाँ पर एक्शन है इसलिए मैंने गेट का यूज़ करा। डू और main word action, you do get, present indefinite में ले लिया, डू छुपा गेट में कोई चेंज नहीं आया। You get something, आपको कुछ मिलता है टू लर्न, सीखने के लिए। एक तो तरीका ये हो गया, इससे कुछ सीखने को मिलता है। अब इसमें कुछ है, ठीक है, इसमें कुछ है सीखने के लिए, ये सेंटेंस बना है इस तरीके से। सो इसमें कुछ है, ये कुछ रखता है, तो ये प्रेजेंट इंडेफिनिट का सेंटेंस बना। और यहाँ पर जो डूअर है वो है इसमें। अब जैसे मैं बोलता हूँ मेरे पास कुछ है, मेरा कुछ है, सो ये प्रेजेंट इंडेफिनिट पे जाता है और एक्शन होता है have. Same यहाँ पर इसमें कुछ है तो ये कुछ रखता है, doer main word action, doer कौन है? इट। यहाँ मेन वर्ड लगेगा डज, एक्शन क्या आया? Have. Does छुपा हैव में और वो हैज बन गया। It has something, इसमें कुछ है सीखने के लिए, to learn out of it. Out of it का मतलब इससे, ठीक है, इससे सीखने के लिए, ठीक है। सो it has something, इसमें कुछ है to learn out of it, इससे सीखने के लिए। ये सेंटेंस बनाया इस तरीके से, you get to learn something, ये भी आप बना सकते हो, ठीक है। सो ये दो तरीके हैं जिससे सेंटेंस बिल्कुल सही बन सकता है। आपको जो तरीका ठीक लगे आप उससे यूज़ करो। इससे कुछ सीखने को मिलता है, it has something to learn out of it.
मैं चाहती हूँ कि मेरे दर्शक किसी ना किसी तरह से प्रेरित और उत्तेजित हों, ठीक है। पहला है मैं चाहती हूँ, ये सेंटेंस क्या है, प्रेजेंट इंडेफिनिट, ताहती है। सो डूअर मेन वर्ड एक्शन, डूअर कौन है, मैं, I, main word do, action क्या है, चाहता, चाहना, वांट, ठीक है। सो वांट में डू छुपा कोई चीज नहीं है। I want, मैं चाहती हूँ, my audience to be motivated, ठीक है, मैं चाहती हूँ कि मेरे दर्शक उत्तेजित और प्रेरित रहें। So I want my audience to be motivated and inspired, यहाँ तक समझो पहले। अब जैसे इस सेंटेंस का जो फॉर्मेशन है मैंने कई बार बताई है, I want you to listen, ठीक है, I want you to listen, जो चाहता है पहले वो आया कि कौन चाह रहा है, ठीक है, फिर आया वांट, फिर आया मैं जिससे चाह रहा हूँ, ठीक है, फिर टू आया, और फिर जो काम मैं चाह रहा हूँ वो। जैसे कि मैं बोलूँ मैं चाहता हूँ कि तुम यहाँ से जाओ, कौन चाह रहा है, मैं, आए, फिर आया वांट, फिर किससे चाह रहा हूँ, तुमसे, यू, फिर टू, अब क्या चाह रहा हूँ, जाओ, go, I want you to go, मैं चाहता हूँ कि तुम जाओ, ऐसे। सो I want, मैं चाहती हूँ किससे, मेरी ऑडियंस से, my audience, फिर टू, अब क्या चाहती हूँ कि वो मोटिवेटेड और इंस्पायर्ड रहें, बी मोटिवेटेड एंड इंस्पायर्ड, ठीक है, ऐसे। अब जो टर्म बची है ना किसी ना किसी तरह से, इसके लिए बहुत ही अच्छी एक फॉर्मेशन है, some way or the other, some way or the other, किसी ना किसी तरह से। ये एक बहुत ही अच्छी, आजकल बहुत ज़्यादा बोली जा रही है ये जो टर्म है some way or the other, और ये बहुत ही यूजफुल मिलेगी आपको। ऐसी ऐसी छोटी छोटी चीज़ों को ही आपको अपनी कन्वर्सेशन में ऐड करना है और आप खुद नोटिस करना कि आपका कॉन्फिडेंस और आपकी जो स्पीकिंग स्किल है दोनों ही इंप्रूव होंगी, ठीक है। सो मैं चाहती हूँ कि मेरे दर्शक किसी ना किसी तरह से प्रेरित और उत्तेजित हों। I want my audience to be motivated and inspired some way or the other. ये फिल्म दूसरे मौके के बारे में है, अब किसी के बारे में है, सो इट्स अबाउट, ठीक है, या फिर ऑल अबाउट, ऐसे हम यूज़ करते हैं। सो ये फिल्म दूसरे मौके के बारे में है। अब ये जो सेंटेंस है, ये सेंटेंस है आपका सिंपल प्रेजेंट, इसके अंदर कोई एक्शन नहीं है, ठीक है। सो यहाँ पर फॉर्मूला वही लगेगा, किसकी बात कर रहे हैं, मेन वर्ड और वो क्या है। तो यहाँ बात चली है ये फिल्म, सो this film, फिर आया मेन वर्ड is, अब क्या है, इसके बारे में है, so all about, so this film is all about किसके बारे में है, दूसरे मौके के, सेकंड चांस, ठीक है। सो ये फिल्म दूसरे मौके के बारे में है, दिस मूवी या फिर this film is all about second chance. बहुत सारे लोग हैं जो अपने दूसरे मौके का इंतजार कर रहे हैं, ठीक है जी। अब यहाँ पर पहला जो सेंटेंस है, बहुत सारे लोग हैं, ये सेंटेंस है जहाँ पे हम किसी चीज़ के होने की बात करते हैं, एग्जिस्टेंस की, प्रेजेंस की बात करते हैं। सो ऐसे सेंटेंस में मैंने बताया हुआ है, अगर प्रेजेंट का है, एंड में है आ रहा है, सो इज एम आर लगेगा देयर के बाद, there is, there, there are, इस तरीके से, एम नहीं, देयर इज और there are, ठीक है। पास्ट का है तो वॉज वर लगेगा, there was there were. Future का हो तो विल बी लगेगा, देयर विल बी, इस तरह से। अब यहाँ पर बहुत सारे लोग हैं, ये हो गया प्रेजेंट का। सो क्या लगेगा, इज या आर। अब देयर लगाया, लोग ज़्यादा है कम है, ज़्यादा है, so there are lots of people, there are lots of people, बहुत सारे लोग हैं जो अपने दूसरे मौके का इंतज़ार कर रहे हैं। जो के लिए क्या लगाओगे, यहाँ पर इंसानों की बात चले तो हु लगेगा, दैट लगा सकते हो, हु लगा सकते हो, चाहो तो कुछ मत लगाओ। मैंने लगाया हु, ठीक है। अब यहाँ पर जो हु है ना, बेसिकली who मेरा डूअर है। ये सेंटेंस जो है, जो अपने दूसरे मौके का इंतजार कर रहे हैं, यहाँ पर इंतजार करना एक्शन है। सेंटेंस कौन सा है, रहा है, रही है, रहे हैं, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस सेंटेंस है। ये भी चीज़ समझ में आई। अब प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस सेंटेंस है तो यहाँ पर क्या होगा, I N G लगेगा और is M R का यूज होगा। फॉर्मेशन रहेगी simple, doer main word action. अब यहाँ डूअर कौन है, जो इंतजार कर रहा है। कौन इंतजार कर रहे हैं, जो, जो अपने दूसरे मौके का, तो जो मेरा डूअर है। सो डूअर आया who, main word लगा आर, एक्शन है इंतजार करना वेटिंग, who are waiting, जो इंतजार कर रहे हैं, फॉर their second chance, अपने दूसरे मौके के लिए, अपने दूसरे मौके का। इस तरीके से सेंटेंस बना, ठीक है। जो अपने दूसरे मौके का इंतजार कर रहे हैं, who are waiting for their second chance. Their की स्पेलिंग देख लो ध्यान से, T H E I R, अपना, T H E R E होता है वहां वाला, जो इस, इसी सेंटेंस में दो देयर हैं, there are, ठीक है, इस वाले की स्पेलिंग अलग है और their second chance, इसकी देयर की स्पेलिंग अलग, अलग है। सो देयर का भी ध्यान रखा करें, बहुत सारी चीज़ों पर जगह मैंने देखा है कि देयर की स्पेलिंग को ना मिसमैच कर देते हैं। कोई भी आपको दूसरा मौका नहीं देता, आप वो मौका बनाते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर कोई भी आपको दूसरा मौका नहीं देता, ये सेंटेंस एक तो तरीका बन जाता है anybody does not give you, लेकिन इसमें मज़ा नहीं आएगा। प्रेजेंट इंडेफिनिट सेंटेंस है, कोई भी नहीं, इसके लिए हम यूज़ करते हैं सिंपल नो वन, कि कोई नहीं देता आपको दूसरा मौका, ठीक है। So doer main word action, doer कौन है, कोई नहीं, नो वन, मेन वर्ड लगेगा डज क्योंकि प्रेजेंट इंडेफिनिट है। एक्शन क्या है, देना, गिव, डज छुपा गिव में और क्या बन गया, गिव्स बन गया। नो वन गिव्स यू, कोई नहीं देता है आपको क्या, second chance. No one gives you second chance, दूसरा मौका आपको कोई नहीं देता है, आपको दूसरा मौका कोई नहीं देता है, आप वो मौका बनाते हैं। अब ये सेंटेंस भी हुआ आपका प्रेजेंट इंडेफिनिट, ता है ती है ते है, आप वो मौका बनाते हैं, ठीक है, वो मौके बनाते हैं, सॉरी मौके बनाते हैं। So doer main word action, doer हुआ आप, you, main word do, action है पे बनाना। अब चांस बनाना को हम क्रिएट बोलते हैं। सो एक्शन आया है पे क्रिएट, do छुपा क्रिएट में कोई चेंज नहीं आएगा। You create those chances, you create those chances, आप उन मौकों को बनाते हैं। सो पूरा सेंटेंस क्या हुआ, कोई भी आपको दूसरा मौका नहीं देता, आप वो मौके बनाते हैं। No one gives you second chance, you create those chances. मुझे उम्मीद है कि जर्सी देखने के बाद उनके भीतर कुछ प्रज्वलित होगा। अब देखिए यार, इसको ना मुझे समझ में ही नहीं आ रहा था कि मैं क्या लिखूं, ये बहुत ज़्यादा शुद्ध हिंदी है, प्रज्वलित। इसका जो मतलब है ना, मतलब आपके अंदर ना एक आग सी लगेगी, ठीक है, आपके अंदर कुछ जगेगा, ठीक है, आपके अंदर से कुछ आएगा, वो वाली चीज़ आती है। इसके लिए हम इंग्लिश में यूज़ करते हैं इग्नाइट, जो टर्म होती है, ठीक है। अब यहाँ पर सेंटेंस समझो, मुझे उम्मीद है, ठीक है। अब ये सेंटेंस एक तो बन सकता था प्रेजेंट इंडेफिनिट में कि मुझे उम्मीद है, I do hope, मैं उम्मीद रखता हूँ, रखती हूँ, ठीक है।
सो डू छुपा होप में कोई चेंज नहीं है, I hope या फिर सिंपल होप, ठीक है। कायदे में तो यहाँ पे I hope आना चाहिए था, लेकिन अगर होप भी लगा दोगे ना सेंटेंस बोलते हुए कि यार, आ, hope teacher will not come, तो इस होप का मतलब भी यही हो गया भाई उम्मीद रखता हूँ, इस तरीके से, ठीक है। सो होप कि दैट जर्सी देखने के बाद, आफ्टर वॉचिंग जर्सी, वॉच में I N G क्यों आया, ना नी ने वाले सेंस की वजह से, देखने, जर्सी देखने के बाद, after watching Jersey something within them ignites, ठीक है, समथिंग विद इन देम, कुछ उनके अंदर इग्नाइट्स, इग्नाइट्स का मतलब प्रज्वलित होता है, प्रज्वलित होगा, इस तरीके से। मेरे पापा अभिनेता बनना चाहते थे, ठीक है। अब ये सेंटेंस भी कौन सा है, पास्ट इंडेफिनिट, जैसे, जैसे सबसे पहला सेंटेंस आया था ना, मैं चाहती थी, इस तरीके से। सो मेरे पापा अभिनेता बनना चाहते थे, पास्ट इंडेफिनिट सेंटेंस हुआ। डूअर मेन वर्ड एक्शन की ही फॉर्मेशन रहेगी। डूअर कौन है, मेरे पापा। So my father, my dad, main word आएगा डिड, एक्शन क्या है, चाहना, वांट टू, ठीक है। अब डिड छुपा वांट में वांटेड बन जाएगा, my father wanted to, मेरे पापा चाहते थे क्या, एक्टर बनना, इसके लिए मैं बी का यूज करूंगा, wanted to be an actor, ठीक है। तो वांटेड के साथ टू आ रहा है तो बनना, उसमें बी के अंदर I N G नहीं आएगा। So wanted to be an actor, मेरे पापा अभिनेता बनना चाहते थे, वो नहीं बन पाए, ठीक है। अब he could not become, he could not, uh, be an actor, एक तो ये तरीका हो गया। एक हो गया अगर मैं यहाँ पर सिंपल सा करता हूँ ही could not, नहीं बन पाए, तो ये पास्ट का सेंस जा रहा है, सकता है सकती है वाला, कि वो नहीं कर सके। सो ही could not, ठीक है, वो नहीं कर पाए, ही could not, क्योंकि because वो सुनिश्चित करना चाहते थे। सुनिश्चित करना का मतलब मैंने कई बार बताया, मेक श्योर, मेक श्योर कि वो पक्का इस चीज़ को करना चाहते थे, सुनिश्चित करना चाहते थे। ऐसी चीज़ों का हम यूज़ करते हैं मेक श्योर का। सेंटेंस है पास्ट इंडेफिनिट, डू और main word action, he did want to, ठीक है, डिड छुपा वांट टू में के अंदर वांटेड बन गया, ही वांटेड टू, वो चाहते थे सुनिश्चित करना, टू मेक श्योर, ठीक है। So he wanted to make sure, वो सुनिश्चित करना चाहते थे। पूरा सेंटेंस क्या हुआ, वो नहीं बन पाए क्योंकि वो सुनिश्चित करना चाहते थे, he could not because he wanted to make sure कि लगातार तनख्वाह आती रहे। अब ये सेंटेंस कई तरीके से बन सकता है, ठीक है। लगातार तनख्वाह आती रहे, कि एक लगातार तनख्वाह हो जो आती रहे। अब ये पास्ट की बात चल रही है, सो एक लगातार तनख्वाह हो, पास्ट का ही है, तो यहाँ पर किसी चीज़ की हम एग्जिस्टेंस की, प्रेजेंस की बात कर रहे हैं। की के लिए दैट लगाया हुआ है, लगातार तनख्वाह हो। So there was a constant salary, constant salary का मतलब एक महीने की fix income. So there was a constant salary या फिर there should be a constant salary जो आती रहे, ये भी पास्ट का ही है। अब जो कोई चीज़ होती रहती है, होती रहे, कीप डूइंग का यूज़ करते हैं कि जैसे वीडियोस बनाते रहो, कीप मेकिंग वीडियोस। तो ये पास्ट की बात चल रही है, तो यहाँ पर कैप्ट आएगा, कीप के अंदर डिड छपा हुआ है, सेकंड फॉर्म लगी है, कैप्ट कमिंग, ठीक है, कि लगातार तनख्वाह आती रहे, there, uh, that there was a constant salary that kept coming.
क्योंकि उन्हें एक ही समय में तीन बच्चों की देखभाल करनी थी। अब देखो कोई काम करना है यहाँ पर, या फिर कोई काम करना था, कोई काम करना होगा, तीन चीज़ों का यूज़ करते हैं मोस्टली, तीन चीज़ों का यूज़ होता है, नीड टू, वांट टू या फिर हैव टू, हैज़ टू। ये ठीक है, ये चीज़ मैंने कई बार बताई हुई है। अगर मैं कोई चीज़ करना चाहता हूँ तो वहाँ पर वांट टू, मजबूरी का सेंस आ रहा है, नीड टू, सॉरी मजबूरी का सेंस आ रहा है तो हैज़ टू, हैव टू, ज़रूरत का सेंस आ रहा है तो नीड टू। अब यहाँ पर उन्हें एक ही समय में तीन बच्चों की देखभाल करनी थी। अब यहाँ पर चाहत तो नहीं हो सकती कि वो करना चाहते थे, मजबूरी हो सकती है, ज़रूरत हो सकती है, ठीक है। तो यहाँ पर जो सेंस लिया मजबूरी का ले लिया है, नीड टू का भी आप ले सकते हो, कोई इशू नहीं है। क्योंकि के लिए because उन्हें एक ही, उन्हें तीन बच्चों की देखभाल करनी थी, ठीक है। डूअर मेन वर्ड एक्शन, अब यहाँ पर जो एक्शन है ना वो है हैव टू टेक केयर, कि देखभाल करनी थी, एक मजबूरी वाला सेंस। सो डूअर कौन है, उन्हें ही। मेन वर्ड डिड, एक्शन आया had to take care, sorry have to, have to take care. अब सॉरी ही के साथ तो वैसे भी हैज आएगा, हैज टू टेक केयर। अब जब डिड छुपा हैज़ के अंदर, अब डिड चाहे हैज़ में छुपे या हैव में छुपे, वो हैड बन जाएगा सेकंड फॉर्म। सो यहाँ पर डिड छुपा हुआ है हैज़ के अंदर और वो बन गया had. He had to take care, उन्हें देखभाल करनी थी ऑफ थ्री चिल्ड्रन, तीन बच्चों की एक ही समय में, एट द सेम टाइम। अभी जो टर्म है एट द सेम टाइम, ये पहले भी लगा सकते हो सेंटेंस के, ठीक है, या फिर एक्शन से पहले भी लगा सकते हो, जैसे ही at the same time had to take care, या फिर at the same time he had to take care, इस तरीके से बन सकता है, ठीक है। सो सेंटेंस क्या बना, उन्हें एक ही समय में तीन बच्चों की देखभाल करनी थी because he had to take care of three children at the same time. कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि ये मेरी जिम्मेदारी है। कहीं ना कहीं का मतलब पता क्या होता है, somewhere within myself, somewhere within, somewhere down the line. ये थोड़ा कैजुअल टर्म है जो कि आजकल चल रही है, ठीक है। समवेयर डाउन द लाइन, कहीं ना कहीं अंदर से, इस तरह से मुझे लगता है। अब लगता कैसे है, महसूस करके। प्रेजेंट इंडेफिनिट सेंटेंस हुआ, I do feel, doer main word action, do, do छुपा फील में कोई चेंज नहीं है। I feel, मुझे लगता है ये मेरी जिम्मेदारी है, ठीक है। लाइक क्यों लगा हुआ है इस तरह से, I feel like, मुझे ऐसा लगता है, वो वाला सेंस। ये मेरी जिम्मेदारी है। ये कौन सा सेंटेंस है, सिंपल प्रेजेंट। किसकी बात कर रहे हैं, मेन वर्ड, और वो क्या है, ये इट, मेन वर्ड इज, अब वो क्या है, मेरी जिम्मेदारी, my responsibility, it is my responsibility. So पूरा सेंटेंस क्या हुआ, कहीं ना कहीं मुझे लगता है ये मेरी जिम्मेदारी है। Somewhere down the line I feel, I feel like it is my responsibility, उनके सपनों को साकार करना। अब नानी ने वाला सेंस आया, लेकिन टू लगेगा, ठीक है। To make his dream come true, ठीक है। अब सपनों को साकार करने को बोल-, बोलते हैं मेक ड्रीम्स कम ट्रू। जैसे मैं बोलूँ भाई तुमने मेरा सपना पूरा कर दिया, you made my dream come true, ये हो गया पास्ट में, ठीक है। So to make his dream come true, उनके सपनों को पूरा करना।
क्योंकि मैं उनके लिए कुछ भी कर सकती हूँ, क्योंकि मैं उनके लिए कुछ भी कर सकती हूँ। क्योंकि के लिए because आया, मैं उनके लिए कुछ भी कर सकती हूँ, सकता है सकती है वाला सेंस आया, कैन वाला सेंटेंस आ गया। Doer main word action, doer कौन है? मैं, I. Main word can, action क्या है? करना, डू, आई कैन डू, मैं कर सकती हूँ कुछ भी, एनीथिंग, उनके लिए फॉर हिम, ठीक है, क्योंकि मैं उनके लिए कुछ भी कर सकती हूँ, because I can do anything for him. तो ये थे आज के सेंटेंसेस। आई होप आपके लिए वीडियो यूजफुल रही होगी। कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेरी है, कमेंट बॉक्स में जाइए, वहाँ मुझसे पूछिए। वीडियो पसंद है तो लाइक कीजिए, नए हैं लाइक सब्सक्राइब दोनों कीजिए। Thank you.